नमस्कार, Uday India डिजिटल में आपका स्वागत है। मैं हूँ अंकुश बिश्नोई। निकलना खुल्द से आदम का सुनते आए हैं, लेकिन बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। BCCI के अध्यक्ष और भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली शायद मिर्जा गालिब का यही शेर गुनगुना रहे होंगे, क्योंकि BCCI की गलियों से उनकी विदाई हो गई है। हालाँकि उन्हें उम्मीद थी कि उनको फिर से एक मौका मिलेगा, लेकिन उनकी सभी उम्मीदों पर पानी फिर गया। सौरव ने साल 2019 में BCCI अध्यक्ष पद का पद संभाला था, सॉरी उनके तीन साल पूरे हो गए थे। दादा बेहद दबंग कप्तान रहे हैं। उन्होंने टीम इंडिया को मैदान में आक्रामक व्यवहार करना सिखाया था, लेकिन संन्यास लेने के बाद भी उनके तेवरों में कोई कमी नहीं आई। बताया जा रहा है कि सौरव गांगुली को आईपीएल के अध्यक्ष पद का ऑफर किया गया था, लेकिन दादा BCCI पद अध्यक्ष पद का अड़े हुए थे। लेकिन जाते जाते दादा ने BCCI को राजनीतिक दावपेच का अड्डा जरूर बना दिया था। अब बंगाल में सत्तासीन तृणमूल कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी हो गया है। टीएमसी के नेताओं ने बंगाली कार्ड खेलकर गांगुली को अपने पाले में खींचने की कोशिश शुरू कर दी है और भाजपा पर आरोप लगाया है कि बड़े नेताओं के इशारे पर गांगुली को अपमानित किया गया, क्योंकि गांगुली ने भाजपा में शामिल होने से मना कर दिया था। लेकिन भाजपा नेताओं ने साफ कर दी, कर दिया कि उन्होंने कभी भी गांगुली को पार्टी में शामिल कराने के लिए कोई कोशिश नहीं की। बहरहाल राजनीतिक दाव पेचों को छोड़ दें तो गांगुली की विदाई की सबसे बड़ी वजह टीम इंडिया के वरिष्ठ खिलाड़ी विराट कोहली से उनकी तकरार है। दरअसल जब से गांगुली BCCI अध्यक्ष बने थे तब से कोहली से उनके रिश्ते तलख ही रहे। BCCI अध्यक्ष रहते हुए गांगुली खुद को टीम इंडिया का कप्तान ही समझते रहे और भारतीय टीम को अपने मुताबिक चलाने की कोशिश की, जिसे लेकर विराट कोहली से उनका टकराव होता रहा। लेकिन दोनों के झगड़े में भारतीय टीम का प्रदर्शन प्रभावित हुआ। इसके अलावा सौरव गांगुली पर यह भी आरोप है कि उन्होंने ऐसे कमर्शियल ब्रांड्स का समर्थन किया जो कि टीम इंडिया के ऑफिशियल स्पॉन्सर के विरोध भी रहे हैं। इन आरोपों के बाद अब गांगुली की विदाई तय है, क्योंकि मंगलवार यानी 11 अक्टूबर को हुई बैठक के बाद नई कार्यकारिणी का ऐलान कर दिया गया है, जिसमें अध्यक्ष पद के लिए रोजर बिन्नी का नाम प्रस्तावित है। उपाध्यक्ष और सचिव पद पर राजीव शुक्ला और जय शाह बने रहेंगे, जबकि संयुक्त सचिव पद पर देवजीत सैकिया और कोषाध्यक्ष के लिए आशीष शेलार का नाम का प्रस्ताव किया गया, जबकि आईपीएल चेयरमैन के लिए अरुण सिंह धूमल का नाम बढ़ाया गया है। BCCI अध्यक्ष पद से विदाई होने पर सौरव गांगुली वे निराश दिखे। परंपरा है कि नए अध्यक्ष का नामांकन होने पर पुराना अध्यक्ष उसका नाम प्रस्तावित करता है, लेकिन गांगुली ने रोजर बिन्नी के नाम का प्रस्ताव भेजने से ही मना कर दिया। शायद उन्हें BCCI पद पे अपनी विदाई कुछ ज़्यादा ही अखर गई। इस तरह के विश्लेषण जानने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।